मद्ध प्रदेश की कई जिलों में भारी बारिश के बाद हालात बेहत खराब हो गए हैं कई नदी नाले उफान पर हैं निचले इलाकों में पानी भरने से जन जीवन अस्त वियस्त हो गया है राहत बचाव कारे में प्रिशासन की सांसे अब फूलने लगी है आगर मालवा के सोयत में करीब 5000 लोग पानी भरने की वज़ा से अपने मकारों में फसे हैं जिन्होंने दूसरी मंजिल के साथ छट पर अपना डेरा डाल रखा है हाला कि प्रिशासन ने मुनादी कर लोगों से इलाका खाली करने की अपील की थी जिसका कोई खास असर नहीं दिखा प्रिशासन ने अपने इंतजाम किये लेकिन वो सब नाकाफी लगने लगे हैं लोगों को बाहर निकालने के लिए प्रिशासन के पास अभी तक कुल दो बोट और कुछ ट्यूब का इस्तेमाल किया जा रहा है हमारे कमांडेंड साप के पास इसकी सुचना ही थी साल्यापूर जिले में कि वहाँ पर पानी अधिखे और सोयत कला में पानी गुश गया है और एक जेगे तीन लोग फसेवे हैं हम आये गाड़ी से आये तरह हमारे अधिखारि नहीं किया कि आप भी पर रुक नाकर पर और उख के विए हमने बोट तत्काल उतारी और उतारने बाद याज़ा दो मीड में जायजा लिया कि हमको की तरह बोर्ट को डालना है और कैसे उनकी जान बचाना है वैसे संभव नहीं था कि बोर्ड उस जगे पहुच जाए क्योंकि कुछ जगे पानी कम था और कुछ जगे बहुत ज्यादा अतिभाव था कम पानी की जगे हमारी मोटर बोर्ट का जो इंजिन देता है वो टक्राने से पीछले बारा घंटों से मुसलादार बारिश होई है अगर जिले में और उसका सबसेदा प्रफाब यह सोयत बस्ती जहां पे आप खड़े हैं अब देख रहे हैं बाटर लॉगिंग हुआ है स्वार में यह सोयत लगभग 15,000 पॉपलेशन का यह बस्ती है यहां पे तक्रि एक मंजिल तक डूब में आ गया है लोग अपने घरों के पहली मंजिल के उपर यह दूसरी मंजिल पे हैं अभी हमने इसमें रिस्क्यू सुबद से स्टार्ट किया है और हमारे SDRF की टीम जो है वो इसमें रिस्क्यू कर रहा है दो बोट हमारा चल रहा है जो लोगों को अ प्रिशासन की तयानिया कितनी है और इसी प्रिशासन से लोग उमीद लगाए बैठे हैं जिसकी सासे तक फूल चुकी है रतलाम से नियूज के लिए संजे जैन की रिपोर्ट हमार चल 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 अजैंगा पुल पूल चल उगा है कितु चल आहिए लोगो चल ऑल झाव कोँ से इट झाम